हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello दोस्तों, very good evening all of you. कैसे हैं आप सभी लोग? सबसे पहले तो आप सभी लोगों का आपके अपने channel study I Q I S Hindi पर मैं Manoj Kumar बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने योजना कुरुक्षेत्र को स्टार्ट किया है, इस मैगजीन को जो सरकार के द्वारा पब्लिश होती है, इनके सभी महत्वपूर्ण जो मुद्दे हैं या सभी महत्वपूर्ण जो टॉपिक हैं, उन सब पर हमने विश्लेषण के साथ एक क्लास ऑर्गेनाइज की है, जिसमें आज हम लोग बात करने जा रहे हैं आपका कुरुक्षेत्र का लेक्चर नंबर फोर। ध्यान दीजिएगा, लेक्चर नंबर फोर। और आज का जो टॉपिक है वो है आपका ग्रामीण भारत में ड्रोन की क्रांति, या ड्रोन के माध्यम से ग्रामीण भारत में क्रांति, कुछ भी कह सकते हैं। एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है इस समय का। और Drone Technology आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, बहुत अच्छे तरीके से समझते होंगे, लेकिन उसका उपयोग केवल आपने एक ही संदर्भ में देखा होगा, और वो है आज अपने अड़ोस पड़ोस में होने वाली शादी विवाह में फोटोग्राफी के लिए, यानी कि एक वो उड़ने वाला अनमैन्ड एरियल व्हीकल जो आपके वीडियो बनाता रहता है, फोटो खींचता रहता है, जिसमें नीचे कैमरा लगा रहता है। अगर क्या हो उसी तकनीक में कैमरे के साथ में अगर नीचे एक पानी का बॉक्स लगा दिया जाए और उसमें कुछ केमिकल डाल दिया जाए और उसके माध्यम से हम अपने खेतों में किसी भी चीज का छिड़काव कर सकें, या हो सके कि हम कोई भी यूरिया या कोई भी फर्टिलाइजर वगैरह का छिड़काव कर सकें, या उसके माध्यम से ये भी हो सकता है कि हम अपने फसलों की निगरानी कर सकें या अपने खेत की देखभाल कर सकें, तमाम सारी चीजों को कर सके, तो कैसा होगा? दोस्तों, आज यही टॉपिक है हमारी चर्चा का कि केवल वीडियोग्राफी के लिए नहीं, बल्कि उस ड्रोन का उपयोग हम ग्रामीण भारत के विकास में कैसे कर सकते हैं। और एक आईएएस अधिकारी होने के नाते, एक पॉलिसी मेकर होने के नाते जिसकी तैयारी आप लोग कर रहे हैं, वहां पर यह मत सोचिएगा सरकार द्वारा दिए गए काम को निपटारा करना है, बल्कि आप एक ऐसे अधिकारी बनने जा रहे हैं जो देश के विकास के लिए नीतियां बनाएगा। इसीलिए ऐसे अधिकारी से उम्मीद की जाती है कि वह अपने समाज में होने वाली हर गतिविधि के बारे में जाने और उसके विकास की योजनाएं बनाए, उनकी समस्याओं को समझे, समस्याओं के समाधान खोजे और समाधान के साथ-साथ नए प्लान बनाए जिससे कि उनका विकास हो सके। इसीलिए किसी भी व्यक्ति को कोई भी टेक्नोलॉजी जानने से पहले अधिकारी को उसके प्रॉज एंड कॉन्स, यानी कि उसको उस तकनीक के बारे में जानकारी होना चाहिए और ये होना चाहिए कि इससे हम क्या लाभ ले सकते हैं।
तो यही है आज का टॉपिक। तो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोगों का पुनः बार बार पुनः स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर, और एक उम्मीद करूंगा कि आप लोग अगर हो सके तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों तक इस क्लास को जरूर पहुंचाइए। बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से 2025-26 या किसी भी एग्जाम को जब देने जाएंगे तो उसी को दृष्टिकोण में रखते हुए हमने ये क्लास शुरू की है, एक एक चैप्टर के विश्लेषण को आप तक पहुंचाने का, और साथ के साथ इंपॉर्टेंट जो पीडीएफ बन रही है उस पीडीएफ को भी आपको देने का, जिससे कि नोट्स आपके तैयार हो सके। सामान्य तौर पर 95% जो छात्र है, 90% से ज़्यादा छात्र योजना कुरुक्षेत्र जैसी महत्वपूर्ण मैगजीन जिनसे UPSC हूबहू क्वेश्चन पूछ लेता है, 90% छात्र नहीं पढ़ता। लेकिन हाँ, इतना जरूर है कि 60-70% छात्र इन मैगजीन्स को खरीदता जरूर है, पढ़ता नहीं है। थोड़ा बहुत एक आधा आर्टिकल पढ़ लिया तो उसके नोट्स नहीं बनाता, लेकिन हर टॉपर इस काम को जरूर करता है। और मैं आप में वो टॉपर देखना चाहता हूं। StudyIQ आपको उस रूप में देखना चाहता है कि आप सफल हों, इसीलिए इस क्लास को ऑर्गेनाइज किया गया है। तो चलिए दोस्तों, हम इस पर बात करते हैं ग्रामीण भारत में टेक, Drone Technology, ठीक है ना। तो ग्रामीण भारत में ड्रोन के माध्यम से क्रांति होने वाली है, इसको लेकर के हम पांच, पांच मुद्दों पर चर्चा करेंगे। पहला, ड्रोन तकनीक क्या होती है उसके बारे में। फिर दूसरा, ड्रोन से ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया जा सकता है, किस प्रकार से बढ़ावा दिया जा सकता है उसके बारे में चर्चा करेंगे। ड्रोन के क्या-क्या उपयोग हैं, किस-किस क्षेत्र में यह काम कर सकता है, क्या-क्या काम कर सकता है, इसको बढ़ाने को लेकर के सरकार के द्वारा कौन-कौन सी पहल शुरू की गई है, ड्रोन पहल जो सरकार ने शुरू की है उनके बारे में, और इनके लाभ और उनके नुकसान क्या हैं। देखिए, मैं क्वेश्चन को या इस टॉपिक को मैं अलग-अलग पार्ट में डिवाइड क्यों करता हूं दोस्तों, उसके पीछे कारण है कि क्वेश्चन किसी भी एंगल से पूछा जाए, सारे एंगल आपको पता होना चाहिए। ध्यान रखना, यही क्वेश्चन आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी में भी पूछा जा सकता है कि Drone Technology क्या है और ग्रामीण ग्रामीण भारत के विकास में या ग्रामीण क्षेत्र के विकास में या कृषि के विकास में यह अपनी भूमिका किस प्रकार निभा सकती है या उसमें इनके उपयोग को बताइए। यह साइंस एंड टेक्नोलॉजी का क्वेश्चन भी है और आपके इकोनॉमी का क्वेश्चन भी है, ग्रामीण विकास से जुड़े हुए मुद्दे का प्रश्न भी है। ड्रोन क्रांति की ओर बढ़ता हुआ ग्रामीण भारत, ये रहा, ठीक है। तो इस पर हम लोग चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Drone Technology. अब आपने देख लिया कि हमारे प्रधानमंत्री जो मोदी जी हैं वो इस ड्रोन को उड़ा रहे हैं, और इस तरह का ड्रोन आपने उड़ते हुए शादी विवाह में देखा होगा, और उससे भी पहले आपने देखा होगा एक इडियट के द्वारा।
बना करके उसको वीडियो बनाना, लाइव चलाना, और देखता है अचानक वो आपका यूएवी यानी कि ड्रोन ऊपर उड़ता जाता है और खिड़की पर जाकर के देखते हो तो पता चला कि मिस्टर लोबो फांसी पर लटके हुए हैं। थ्री इडियट वहां जरूर देखा होगा, शादी विवाह में देखा होगा। अब भारत सरकार जो चाहती है, प्रधानमंत्री मोदी जी चाहते हैं, वो यही चाहते हैं कि भारत में हर खेत में एक ड्रोन और हर हाथ में एक फोन होना चाहिए। ये प्रधानमंत्री मोदी का स्टेटमेंट है, 2020-21 के समय में उन्होंने दिया था एक मीटिंग में। उन्होंने कहा था कि हर खेत में एक ड्रोन और हर हाथ में एक फोन मैं देखना चाहता हूं। यानी कि भारत सरकार ड्रोन क्रांति को लाना चाहती है। बात समझ गए? तो ये आपका कंसेप्ट है। ध्यान रखिएगा, Drone Technology बेसिकली कुछ भी नहीं है, बल्कि कहा जाए कि ये एक यूएवी है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल, यानी कि मानव रहित विमान, एक तरीके से कह सकते हैं मानव रहित विमान। इसकी खास बात क्या होती है कि ये उड़ता तो सामान्य चीज की तरह ही है, पंखुड़ियों से विभिन्न प्रकार के जो फिजिक्स के सिद्धांत होते हैं उन सिद्धांतों से ही ऊपर उड़ता है, लेकिन इसमें जो उपकरण होते हैं, उपकरण जो है वो इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उपकरण इसमें एक सबसे बेहतरीन उपकरण जो होता है वो होता है कैमरा, जो कैमरा आपको लगातार वीडियोग्राफी फोटोग्राफी करके दिखाता है। इस कैमरे के माध्यम से आप अपने ग्रामीण क्षेत्र में या अपने खेतों में या कहीं पर भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, निगरानी कर सकते हैं, कोई भी चीज देख सकते हैं जहां तक आप नहीं पहुंच पा रहे। अब सोचिए आपके बागान हैं, छोटे-छोटे पेड़ पौधे हैं, आपके आम के या कह लीजिए अमरूद के या तमाम सारी चीजों के पेड़ पौधे हैं जिनके ऊपर के हिस्से को आप नहीं देख पा रहे हैं या घने हो चुके हैं, तब इसको उड़ा करके ऊपर से उसकी निगरानी कर सकते हैं। सेब के बागान हैं, अमरूद के बागान हैं, आम के बागान हैं, किसी की भी निगरानी कर सकते हैं, देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। तो इससे हम सारी चीजों को चेक करते हैं। दूसरा उपकरण होता है, इसमें सेंसर लगे होते हैं, सेंसर, ठीक है ना। सेंसर क्या करते हैं, उन सारी चीजों को चेक करते हैं, मिट्टी से लेकर के तमाम तरह की चीजों को चेक करते हैं, उनके अंदर के मॉइस्चर को, उनके अंदर के कंपोजिशन को, तमाम सारी चीजों को चेक करते हैं और उसके बारे में विश्लेषण करके आपको बताते हैं कि इसमें इतनी नमी है, इतना पानी है, इतना सूखा है, ये दवा है, इस तरह की चीजें हैं। सब कुछ इसके माध्यम से हो सकता है, सेंसर होता है। और उसके बाद इसमें क्या होता है, संचार उपकरण भी होते हैं। संचार उपकरण जो आपके मोबाइल फोन से, ये सोचिएगा आपके मोबाइल से या आपके कहा जाए कंप्यूटर से कनेक्ट रहते हैं।
कंप्यूटर से जुड़े रहते हैं रहते हैं, जहां पर आराम से आप चेक कर सकते हैं क्या हो रहा है। उसके बाद आराम से इसको कहीं से भी इसको हैंडल किया जा सकता है, कहीं से भी चेक किया जा सकता है, कहीं से भी इसके बारे में जानकारी ली जा सकती है। ये सारी जो चीजें हैं ये सब कुछ इसके अंतर्गत है। ओके, ध्यान रखिएगा। तो ये एक अनमैन्ड एरियल व्हीकल होता है। अब इसी का उपयोग हम कहीं पर भी कर सकते हैं। और सोचिए, भारत सरकार कह रही है कि हमारी good governance of ease of living की प्रतिबद्धता की तरफ बढ़ने का एक माध्यम है ये, यानी कि बिजनेस करने और लोगों को आसान तरीके से रहने में यह हेल्प कर सकता है, काफी ज्यादा हेल्प कर सकता है। और ध्यान रखिएगा, Drone Technology जो है आपके लगातार विकसित हो रही है, ध्यान रखना। ये इतना ही नहीं है, कृषि के क्षेत्र में ये जो है लगातार विकसित हो रही है। कृषि के क्षेत्र में यह काफी विकास कर रही है, काफी हो रहा है, विशेषकर विश्व के संदर्भ में। ध्यान रखना, काफी ज्यादा विकास हो रहा है। छोटे से छोटा देश भी इसका उपयोग कर रहा है। इनमें देखेंगे तो आप इसको देख सकते हैं, आपके अफ्रीका महाद्वीप में, अफ्रीका में मोजाम्बिक देश है, छोटा सा देश है मोजाम्बिक, वहां इसका उपयोग हो रहा है। मोरक्को है, वहां इसका उपयोग हो रहा है। इसके अलावा जापान इसको बड़े स्तर पर उपयोग कर रहा है चावल की खेती के लिए, चावल की कृषि के लिए। इसके अलावा इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, इन दोनों ने नए नियम बनाए हैं उपयोग के लिए, यानी कि इसके उपयोग के लिए नए नियम बनाए हैं, इसके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए। इसके उपयोग को बढ़ावा देने के लिए लगातार हर देश काफी तेजी से इसमें आगे बढ़ रहा है, काफी ज्यादा तेजी से। और तो और यहां पर एक चीज और ध्यान दीजिएगा, जो यूएस है, अमेरिका, यूएस में लगभग 83% किसान इसका उपयोग करते हैं, 83% किसान इसका उपयोग कर रहे हैं, और हमारे यहां अभी 5% भी नहीं है।
सोचिएगा, तो अभी हमें बहुत आगे बढ़ना है। 83% किसान, और उनमें से भी अगर हम बात करें 83 में से लगभग 73% इसका उपयोग कर रहे हैं फसल की निगरानी के लिए। किसके लिए? फसल की निगरानी के लिए। और लगभग 40% से ज्यादा, 40% प्लस यानी कि 43-44% के आसपास है, इसका उपयोग कर रहे हैं मिट्टी का विश्लेषण करने के लिए, यानी कि मृदा विश्लेषण के लिए, मिट्टी की जांच करने के लिए कि मिट्टी के अंदर कौन-कौन से पोषक तत्व हैं, कितनी नमी है, कौन सी नमी नहीं है, किस तरह की चीजें उसमें मौजूद हैं। इससे क्या होता है, हमें पता चल जाता है कि मिट्टी में और क्या डालना है, क्या नहीं डालना है। इससे फसल उत्पादन कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। यह है, इसी सब चीजों को देखते हुए ही प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि हम अपने देश में परिस्थितियों को बदलना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि हर खेत में एक ड्रोन हो और हर हाथ में एक फोन हो। ये समझ लीजिएगा, ध्यान रखना। और इसी यही कारण है, ध्यान रखना, भारत में इसका उपयोग, इसका उपयोग काफी कम है, लेकिन विकास हो रहा है, प्रयास कर रहे हैं। विकास भी हो रहा है, प्रयास भी कर रहे हैं, लेकिन अभी भी उपयोग काफी कम है। यह भारत की परिस्थिति है। बात आती है कि इसका उपयोग क्या कर सकता है, क्या कर सकता है, भारत में कितनी संभावनाएं हैं। इसी संदर्भ में देखिएगा तो भारत का जो नागरिक उड्डयन विभाग है, भारत का नागरिक उड्डयन विभाग यानी कि जो सिविल एविएशन डिपार्टमेंट है, उसने कुछ आंकड़े बताए हैं। नागरिक उड्डयन विभाग ने कुछ आंकड़े हमको दिए हैं और बताया है कि भारत में क्या संभावना है। उन्होंने कहा है कि लगभग भारत में 2026 तक लगभग 12 से लेकर के 15,000 करोड़ रुपए तक का ड्रोन कारोबार शुरू हो सकता है। यानी कि सोचिएगा, 12 से लेकर के 15,000 करोड़ रुपए का ड्रोन कारोबार शुरू हो सकता है, यानी कि कृषि के क्षेत्र में संदर्भ में देख सकते हैं। इसी समय उन्होंने कहा है कि 2023 तक भारत में लगभग 333 ड्रोन स्टार्टअप काम कर रहे थे। कितने ड्रोन स्टार्टअप कार्य कर रहे हैं।
कार्यरत हैं। ये रहे, इतने ड्रोन स्टार्टअप इस समय काम कर रहे हैं, ठीक है ना। और एक चीज और बताई गई है कि 2021 से लेकर के 22 तक भारत में ड्रोन के क्षेत्र में लगभग 34.4% की ग्रोथ हुई है। ये तीन पॉइंट याद रखिएगा, एक, दो और ये तीन। उड्डयन विभाग के अनुसार 2026 तक 12 से लेकर के 15,000 करोड़ रुपए का ड्रोन कारोबार हो सकता है। 2023 तक लगभग 333 ड्रोन स्टार्टअप रजिस्टर्ड हो चुके हैं, कार्यरत हैं, ठीक है ना। और 2021 से लेकर के 22 के बीच में ड्रोन के क्षेत्र में लगभग 34.4% की वृद्धि हुई है, ग्रोथ हुई है। ये अब तक के इसके आंकड़े हैं, ये बता रहे हैं कि भारत में और अधिक कितनी संभावनाएं हैं, कितनी ज्यादा चीजें हैं, इसको आप देख सकते हैं। एवरीबॉडी इट इज क्लियर, समझ में आ गया? ध्यान रखना दोस्तों, एक चीज अच्छे से समझ लीजिएगा कि आप लोग ढंग से अगर किसी भी चीज को पढ़ेंगे तो आपका काम बहुत आसानी से हो जाएगा। एक बार मेहनत कर लीजिए, एक से डेढ़ साल, दो साल, जितना आपका समय है उतने साल मेहनत कर लीजिए, उसके बाद जिंदगी भर आप आराम से जो चाहोगे सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। दो साल की मेहनत, और वो दो साल वो हमारे साथ आप अगर बिता सकते हैं तो मैं गारंटी दे रहा हूं, मैं एश्योर दे रहा हूं, गारंटी तो नहीं कर सकता, एश्योर मैं जरूर करता हूं कि आप जरूर सफल होंगे। गारंटी मैं इसलिए नहीं दे सकता क्योंकि पेपर मैं नहीं बनाता, लेकिन हां, अगर मैं मेरे जैसा थर्ड डिवीजन स्टूडेंट इंटरव्यू दे सकता है, सफलता ले सकता है, सिलेक्शन ले सकता है और उसको छोड़ करके फिर आपको पढ़ा सकता है थर्ड डिवीजन स्टूडेंट, तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। बस एक ही चीज थी कि अच्छे पढ़ने वाले व्यक्ति को एक अच्छी गाइडेंस, एक अच्छा प्लेटफॉर्म, एक अच्छी उसको कोच उसको मिल जाए तो समझ लीजिए उसकी सफलता सुनिश्चित है, ये डेफिनेट है। और उस कोच और मेंटर बनने के लिए मैं तैयार हूं। मैं एश्योर करूंगा कि आप लोग मेरे साथ जुड़िए, मेरे कहने पर जुड़िए, मैं एश्योर करता हूं कि आपकी सफलता सुनिश्चित होगी, डेफिनेट। बस जैसे कह रहा हूं उतना पढ़ते जाइए, आप सफल ना हो तो कहिएगा, क्वेश्चन ना मिले तो कहिएगा, अन्यथा पेपर उठा के देख लीजिए, पिछले 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल पुराने पेपर उठा के देख लीजिए, क्या इसी तरह के, इसी पैटर्न पर इसी तरह के क्वेश्चन नहीं आते हैं? कहीं अलग से नहीं आता। UPSC कोई अलग से दूसरे ब्रह्मांड से क्वेश्चन उठा के नहीं लाता है, वो यहीं की चीजें उठाता है, बस हम लोग उन सब चीजों को देखते नहीं हैं।
हमने देखा कि ड्रोन जो हैं शादी विवाह में तो खूब उपयोग हो रहे हैं, क्या आपने सोचा कि इसका उपयोग हम कृषि के क्षेत्र में कर सकते हैं या किसी अन्य चीज में कर सकते हैं? बताइए, कर सकते हैं क्या? बस यही तो जानना है, इसलिए हम लोग बात कर रहे हैं। और सोचिए, सरकार ने इस टॉपिक पर पूरी मैगजीन निकाली है, बड़े-बड़े अधिकारियों ने आर्टिकल्स लिखे हैं। उसी को हम लोग चाहते हैं कि खाली पढ़ें नहीं, केवल ऐसे हल-, हल्का फुल्का पढ़ के छोड़े नहीं, बल्कि नोट्स बनाएं, अच्छे तरीके से करें। और ध्यान रखना, और इसको करने के लिए पूरे सिस्टमेटिक प्लान के साथ आपको चलना होगा। और वो सिस्टमेटिक प्लान दोस्तों ध्यान रखिएगा, हम लोग लॉन्च कर चुके हैं। आपका बैच जो है 12 फरवरी को हमारा जो 2025-26 का दो स-, दो साल का जो बैच है वो आपका लॉन्च हो चुका है आज कल से। और ये 12 फरवरी यानी कि मंडे इसकी लास्ट डेट है, बस उसके बाद ये मॉर्निंग 8 बजे का जो बैच है ये क्लोज हो जाएगा। तो अभी आपके पास समय है 2 दिन का, आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं कल और परसों और आज, 3 दिन का आपके पास समय है। और इसके माध्यम से आप हमसे जुड़ सकते हैं, पूरे प्रॉपर रणनीति के साथ काम कर सकते हैं। और इसमें केवल आपको फीस देनी होगी 24,999, यूज करना होगा कोड एम के लाइव। बात सबसे महत्वपूर्ण चीज पता है क्या है? बात यह नहीं है कि कोचिंग कितने लोग कराते हैं, बात यह है कि कौन सी जगह हमें सिस्टमेटिक तरीके से तैयारी करवा सकती है। और StudyIQ का जो प्लान है, हमने जो प्लान बनाया है, सबसे कम फीस में और सबसे सिस्टमेटिक तरीके से बेहतरीन एजुकेटर्स के साथ, जिनकी क्लासें आप लोग देखते होंगे, जिनमें से कोई भी फैकल्टी हमारी टीम का आपका आलतू फालतू का मनोरंजन करते हुए नहीं मिलेगा। वो सब के सब सीरियस हैं और आपके भविष्य के प्रति सीरियस हैं। कोई भी इधर-उधर की बात नहीं, कोई भी इधर-उधर की चीज नहीं, सिर्फ पढ़ाई और आपके भविष्य को लेकर के, चाहे यूट्यूब हो चाहे पेड बैच। और पेड बैच में लगातार जो आप में से ब-, कई सारे बच्चे पढ़ रहे हैं वो अच्छे से जानते हैं कि हम लोग किस तरीके से मेहनत करते हैं, किस तरीके से पढ़ाते हैं, टाइम पर सारी चीज़ें कवर कराई जाती हैं। तो 24,999 रुपये में एम के लाइव कोड इसको यूज करिए और अभी से इस बैच को ज्वाइन करिए। इसमें आपको देखिए 2 साल तक का पूरा समय, पूरा कंसेप्ट आपको मिलेगा। 4 स्टेज की रणनीति के साथ आपको साथ चलेंगे, फाउंडेशन, प्री, मेंस, इंटरव्यू, यानी कि एक ही, एक ही क्लास डबल डबल बार आपकी होगी। Daily answer writing, daily test, weekly test, जिस समय जो एग्जाम होगा उसकी टेस्ट सीरीज अलग से, आपको पर्सनल मेंटर मिलेगा जो आपको सही तरीके से डिसाइड कर सकेगा कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, आपको गाइड करेगा। मैं तो हूं ही, हमारी टीम के और भी लोग हैं, तो आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो डेफिनेट इसको जुड़िए और एम के लाइव कोड लगाना मत भूलिएगा।
इससे आपको ठीक-ठाक डिस्काउंट मिल जाएगा, अन्यथा फीस आपकी ज्यादा लगेगी, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। और बाकी कोई भी डाउट हो तो यहाँ पर मुझसे जुड़ जाइए। क्लास की पीडीएफ वगैरह आप लोगों को टेलीग्राम पर आराम से मिल जाएगी। बाकी ये मेल आईडी है जिससे आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कोई भी क्वेरी कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। लेकिन कुछ भी परचेज करते समय StudyIQ से अगर आप कुछ भी डिस्काउंट चाहते हैं तो इस कोड को जरूर लगाइए। ये कोड ध्यान रखिएगा, ये कोड इसलिए नहीं है कि हम इस कोड को लगाने से हम लोगों को कुछ मिलता है, जी नहीं, इस बात को तसल्ली कर लीजिए, इसका कोई हमारे पेमेंट से या किसी भी चीज़ से कोई लेना देना नहीं है। ये कोड सिर्फ और सिर्फ आपको हमसे जोड़ने का एक माध्यम है कि कितने छात्र हैं जो हमसे जुड़ना चाहते हैं। पर्सनली मैं कितने बच्चों को पर्सनल मेंटरशिप दे रहा हूं, कितना गाइड कर रहा हूं, कितने लोग हमको पसंद कर रहे हैं, मैं वही देखना चाहता हूं बस, और कुछ भी नहीं है। ये हर टीचर के अपनी फैन फॉलोइंग की तरह है, ओके। और ये आपका टेलीग्राम बार कोड है जिसके थ्रू आप मुझे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। एवरीबॉडी it is clear. अब बात आती है कि ड्रोन से ग्रामीण अर्थव्यवस्था को क्या बढ़ावा दिया जा सकता है। ड्रोन से ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के संदर्भ में ये चार चीजें सबसे महत्वपूर्ण हैं। चार चीजें जो हैं आपकी सबसे महत्वपूर्ण हैं। उन्नत परिचालन दक्षता, यानी कि जो भी चीज हम वहां करते हैं उसमें एफिशिएंसी, दक्षता वो बढ़ जाती है, काम करने की क्षमता बढ़ जाती है, दक्षता बढ़ जाती है। अब कहोगे ऐसा कैसे बढ़ेगी? क्योंकि इससे सोचिएगा संसाधनों का जो उपयोग है, संसाधनों का उपयोग बेहतर होगा, समय पर होगा, समय कम लगेगा, सटीक तरीके से होगा, सटीक रूप में होगा। अब आप खुद समझ लीजिएगा, जहां पर आप जिस चीज का छिड़काव करना चाहते हैं, जिस चीज की निगरानी करना चाहते हैं, कम समय में बेहतर काम कर सकेंगे। जिस जगह पर करना चाहते हैं उसी जगह पर कर सकेंगे, और वेस्टेज जो होता है उसको आप रोक सकते हैं संसाधनों के उपयोग के माध्यम से। ध्यान रखना, ये आप कर सकते हैं उसको, यानी कि हम कह सकते हैं कि इससे आपकी प्रभावशीलता जो है वो बढ़ जाती है, इसके माध्यम से प्रबंधन क्षमता बढ़ जाती है। यानी कि हम कह सकते हैं कि इससे आपकी जो प्रभावशीलता है, प्रभावशीलता में वृद्धि होती है। इससे आपकी जो प्रबंधन क्षमता है कृषि और अन्य चीजों की, उसमें भी वृद्धि होती है, ठीक है ना। फसल पैदावार में वृद्धि होती है, क्योंकि जब आप मिट्टी की जांच करके उसके अनुसार फसल का चयन करते हैं, उसके अनुसार उसमें उर्वरक का इस्तेमाल करते हैं, तो उत्पादन बढ़ेगा ही बढ़ेगा, लागत में कमी आएगी और रोजगार का सृजन होगा, इसमें कोई शक नहीं। लागत में कमी आएगी, फसल पैदावार में वृद्धि होगी, और जब ये सोचिए फसल पैदावार में वृद्धि होगी तो हमारी खाद्य सुरक्षा भी बढ़ेगी, ठीक है ना। साथ के साथ किसान की आय में वृद्धि होगी, किसान का विकास होगा। किसान का विकास यानी कि एक ग्रामीण क्षेत्र का विकास, किसान और ग्रामीण क्षेत्र दोनों का विकास होगा। लागत में कमी आएगी, अब समझ सकते हैं, तो इसका मतलब अब उसकी लागत कम हो गई तो इसका मतलब उसका आय बढ़ गई, आय में वृद्धि हो गई, ये समझ लीजिएगा। रोजगार सृजन, रोजगार सृजन केवल खेती में करने से नहीं आएगा, बल्कि रोजगार सृजन के बहुत सारे तरीके हैं जिसके माध्यम से रोजगार बढ़ेगा। इसके माध्यम से कैसे बढ़ेगा, सोचिएगा कि रोजगार इससे इनके उपयोग करने वाले जो प्रशिक्षक हैं, प्रशिक्षण, प्रशिक्षक जो, प्रशिक्षक जो हैं उनको रोजगार मिलेगा, जो इसको चलाने वाले हैं, ठीक है ना, इनके प्रबंधन करने वाले उनको रोजगार मिलेगा, इससे जुड़े हुए जो टेक्नीशियन हैं, टेक्नीशियन उनको रोजगार मिलेगा। आपको तो मिलेगा ही मिलेगा, जो इसमें कोई खराबी आती है तो उसका मैकेनिक चाहिए भाई, जो इसको सिखाने वाले हैं, क्योंकि किसान तो ये सब जानता नहीं है, सिखाने वाले हैं उनको रोजगार मिलेगा, इनका प्रबंधन करने वाले हैं उनको रोजगार मिलेगा। कुल मिलाकर के एक बेहतरीन स्तर पर रोजगार का सृजन होगा। और दूसरी बात, जब गांव में आय बढ़ेगी, ध्यान रखना, लागत में कमी आएगी, गांव में आय बढ़ेगी तो गांव की बाजार का भी विकास होगा। इससे ध्यान रखना, इससे क्या होगा, ग्रामीण बाजार का विकास होगा, ग्रामीण बाजार का विकास होगा। ये संभावनाएं हैं, ये सारी चीजें हैं, समझ लीजिएगा। तो ये इसके क्या हैं, ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दे सकते हैं। इस तरीके से ये ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देंगे, ध्यान रखना। क्लियर? अब इसके बाद देखेंगे तो हम देख सकते हैं कि इसके अन्य उपयोग क्या-क्या हैं, ड्रोन के अन्य उपयोग।
फसल मूल्यांकन यानी कि फसल का मूल्यांकन करना, भूमि का रिकॉर्ड रखना, कीटनाशकों और पोषक तत्वों के छिड़काव के लिए किसान को ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा दिया जा रहा है। यानी कि हम कह सकते हैं इसके माध्यम से परिशुद्ध कृषि इसका पहला लाभ है। अब कहोगे परिशुद्ध कृषि का मतलब क्या है? परिशुद्ध कृषि का मतलब है सेंसर और लेंस के माध्यम से फसल और मिट्टी का पूरा का पूरा विश्लेषण करना। ध्यान रखना, मिट्टी प्लस फसल का विश्लेषण करना और उसकी सटीक जानकारी हासिल करना, और सटीक जानकारी करके उसके बाद सही तरीके से उसका उपयोग करना। अंदाज से कोई काम ना करना कि इतना या ऐसा, कहां पर फसल खराब है, कहां पर कैसी है, मिट्टी की जांच, पानी की जांच, सारी चीजें। रोपण और फसल बुआई, इसके माध्यम से फसल को बोना और रोपाई करना, ये दोनों काम बहुत आसानी से हो जाएंगे इसके माध्यम से, ड्रोन के माध्यम से। हम आराम से उसकी प्लानिंग कर सकते हैं, कहां कहां पर इसकी रोपाई किस तरीके से रोपाई हो सकती है, कैसे हो सकती है, ये भी इसके माध्यम से संभव है। इसके माध्यम से दवाओं से लेकर के उर्वरक से लेकर के सभी का सटीक छिड़काव हो सकता है। यानी कि हम दवाओं का और उर्वरकों का हम सटीक छिड़काव कर सकते हैं, कहां पर कितना करना है, कैसे करना है, सारी चीजें। फसल की निगरानी कर सकते हैं इसके माध्यम से, कहां पर कीट पतंगे लग रहे हैं, कहां पर कौन सी बीमारी लग रही है, यानी कि कीड़े मकोड़े, कीट पतंगे या कोई बीमारी जो फैली हुई है, उन सब की हम आराम से इसके निगरानी कर सकते हैं, जांच कर सकते हैं। भाई ऊपरी पेड़ के ऊपरी हिस्से पर लगाया है और हम नीचे होकर निकल जाते हैं, पता ही नहीं चलता कि ऊपर कौन सी बीमारी लगी हुई है। इससे हमारी पूरी फसल, पूरा बागवानी फसल खसब बर्बाद हो सकता है। इसके माध्यम से सिंचाई का प्रबंधन कर सकते हैं, यानी कि सिंचाई, छिड़काव सिंचाई भी कर सकते हैं, इससे छिड़काव वाली सिंचाई भी कर सकते हैं और उसका प्रबंधन भी कर सकते हैं उसी तरीके का कि कहां पर हमें कितनी नमी वाला खेत है, हमें कितनी सिंचाई देनी है, किस तरह की सिंचाई देनी है, खेत के किस हिस्से में कितना करना है, एवरीथिंग। फसल स्वस्थ मूल्यांकन, इसके माध्यम से हम फसल का मूल्यांकन भी कर सकते हैं कि हमारी फसल की जो हेल्थ है वो कैसी है, अच्छी है खराब है, तो कौन सी दवा लगानी है या कौन से उसमें हम नई चीजों का छिड़काव कर सकते हैं कि फसल हमारी और अच्छी हो सके। फसल कितनी पक चुकी है, कितनी कच्ची है, ये भी हम कर सकते हैं। अभी क्या होता है, हम खेत के किनारे पे जाते हैं, एक दो फसल के टुकड़े तोड़ते हैं, हाँ पक गई है या कुछ ऐसा हो गया है, दाना कैसा है रगड़ के देखते हैं पुराने किसान। अरे भाई प्रॉपर तरीके से देखेंगे ना इन सब पे, ये एनालिसिस करके बता देंगे कि ये रहा पूरा का पूरा कंप्लीट, ये सारे के सारे इसके उपयोग हैं ड्रोन के कृषि के क्षेत्र में।
और जब कृषि के क्षेत्र में होंगे तो ग्रामीण क्षेत्र में तो होने ही होने हैं। क्यों? क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में लगभग पैंसठ परसेंट आसपास आपकी जनसंख्या निवास करती है, जिनमें से पचपन परसेंट के आसपास सीधे सीधे आपके किस पर निर्भर हैं? कृषि पर निर्भर हैं अधिकांश लोग। तो स्वाभाविक सी बात है, कृषि बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाली है, ये समझ लीजिए। और कृषि उद्योग के लिए बहुत बड़ा आधार है, लोगों के लिए बहुत बड़ा आधार है, रोजगार के लिए भी, खाद्यान्न के लिए भी और अन्य चीजों के लिए भी, सभी के लिए बहुत बड़ा आधार है। क्लियर? ध्यान रखना, ठीक। अब इसके अलावा अब सरकार ने इसको बढ़ावा देने के लिए क्या प्रयास किए हैं? सरकार इसको बढ़ावा देने के लिए कई सारे प्रयास कर रही है, ये रहे सारे के सारे, इतने सारे प्रयास कर रही है। इन सारे प्रयासों को देख सकते हैं। एक है उत्पादन लिंक्ड सब्सिडी योजना, पीएलआई कहते हैं, प्रोडक्टन, प्रोडक्शन लिंक्ड सब्सिडी योजना, प्रोडक्शन लिंक्ड यानी कि उत्पादन से आपकी सब्सिडी जुड़ी है, जितना ज्यादा उत्पादन होगा उतनी ज्यादा सब्सिडी आपको मिलेगी। और इसके माध्यम से सरकार जो है दस हजार से ज्यादा रोजगार का सृजन करना चाहती है। दस हजार से ज्यादा रोजगार अगले तीन वर्षों में, अगले तीन वर्षों में इसके माध्यम से नौकरियाँ पैदा हो सकती हैं, क्योंकि जब किसानों को ड्रोन के उपयोग पर सब्सिडी मिलेगी जिससे उत्पादन बढ़ेगा। लेकिन ये सब ध्यान रखना, ड्रोन के उपयोग के लिए सब्सिडी है ये, और किसी चीज के लिए नहीं है। आप सोचे खाली फसल के लिए है, नहीं भाई, ड्रोन के उपयोग के लिए, ड्रोन के विकास के लिए, ड्रोन का उपयोग कृषि में करने के लिए सब्सिडी है। और जब इतना सारा मिलेगा तो रोजगार भी सृजन होगा। स्वयं सहायता समूह, महिला आधारित जो स्वयं सहायता समूह है, उसमें कंडीशन यह है कि सरकार जो है महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देना चाहती है, इसलिए इन्हें ड्रोन उपलब्ध कराने का प्रयास है। सरकार ड्रोन उपलब्धता बढ़ा रही है, यानी कि महिलाओं को ज्यादा से ज्यादा ड्रोन चलाने की टेक्निक सिखाई जाए, क्योंकि अधिकांश महिलाएँ कृषि में काम करती हैं। उससे क्या होगी, महिलाएँ सशक्त होंगी, टेक्निकली सशक्त होंगी, काम मिलेगा, रोजगार मिलेगा, उनकी इनकम बढ़ेगी। और ये स्वयं सहायता समूह के माध्यम से सरकार ने ड्रोन के आयात पर प्रतिबंध लगा दिया है। यानी कि प्रतिबंध किस लिए लगाया? घरेलू ड्रोन उद्योग के विकास के लिए, कि हमको विदेशों से ड्रोन ना मंगाने पड़े। घरेलू ड्रोन उद्योग के विकास के लिए हम अपना खुद के ड्रोन बनाएँ।
ना कि हम विदेशों से ड्रोनों को आयात करें। हमें आयात करने वाला नहीं बनना, हमें उत्पादन करने वाला बनना है अपना खुद का। सरकार ने ड्रोन शक्ति योजना भी चलाई है और ड्रोन शक्ति योजना जो है, ध्यान रखना किसके लिए है, ये नवाचार के लिए है, ड्रोन क्षेत्र में अनुसंधान के लिए है, विकास के लिए है। अनुसंधान, विकास, नवाचार, इन सब चीजों के लिए आपकी ये योजना है, ठीक है ना, तमाम तरह की चीजों के लिए। ये चाहती है कि हम इस क्षेत्र में कुछ नया करें, उत्पादन बढ़ावा देना। इसी के साथ ही सरकार ने ड्रोन नियम बनाए हैं, ड्रोन ड्रोन उद्योग को विनियमित करने के लिए, ड्रोन उद्योग के विनियमन के लिए, जिससे कि कोई इसका मिसयूज ना करे, यानी कि मिसयूज रोकने के लिए ड्रोन उद्योग को विनियमित करने के लिए नियम बनाए गए हैं और भारत सरकार ने 2021 में ही इनको बना दिया है। प्रमाणन योजना, प्रमाणन क्या है कि इनको प्रमाणित करना, प्रमाणित करने के लिए, इनको प्रमाणित करने के, हाँ ये रहे, ये बाकायदा ट्रेंड इसके पायलट हैं जो चला सकते हैं। ड्रोन के उपयोग पर सब्सिडी दी जा रही है अलग से, यह सब्सिडी की योजना है, ड्रोन के उपयोग पर सब्सिडी दी जा रही है। कृषि अनुसंधान में ड्रोन, इसके लिए सरकार लगातार कोशिश कर रही है कि ड्रोन को और बढ़ावा देने के लिए कृषि में और अनुसंधान को बढ़ावा दिया जाए। इसके लिए एक अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्थान भी काम कर रहा है। कौन काम कर रहा है? अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्थान, अंतर्राष्ट्रीय फसल अनुसंधान संस्थान इसके लिए काम कर रहा है, ये समझ लीजिएगा। और सब मिशन ऑन एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन, यानी कृषि में मशीनीकरण को बढ़ावा देने की एक उपयोजना है, ध्यान रखना, उपयोजना, कृषि यंत्रीकरण का उपमिशन, ये रहा। ये भी शुरू किया गया है कि जिससे कि कृषि में टेक्नोलॉजी को और ज्यादा से ज्यादा बढ़ावा दिया जाए। तो ये सारे के सारे सरकार लगातार कोशिश कर रही है ड्रोन को बढ़ावा देने के लिए, ग्रामीण क्षेत्र या कृषि के क्षेत्र में विकसित करने के लिए। अब इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है कि ड्रोन संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कौन-कौन सी योजना चलाई है या कौन सी योजना नहीं चलाई है, कैसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
आराम से लिख सकते हैं। देखिए इसी तरीके से आपको पढ़ना है और मुझे कराना है। बने बनाए नोट्स मिल जाएंगे, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, उस पर आपको पीडीएफ मिल जाती है, आराम से जाकर के उसका नोट्स बनाते चलिए, आपका काम हो जाएगा। बस कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, जितना कह रहा हूं उतना करते जाइए, बाकी आराम से आप सही दिशा में चलते रहेंगे और सही दिशा में धीमे या तेज चलेंगे, डेफिनेट आप रिजल्ट ले जाएंगे, ध्यान रखना। लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, जब हम कोई टेक्नोलॉजी अपनाते हैं तो उस टेक्नोलॉजी के कुछ ना कुछ लाभ और कुछ ना कुछ नुकसान भी होते हैं। कहते हैं ना कि विज्ञान एक दुधारी तलवार है, सही हाथों में हो तो दुश्मन को मारती है, आपकी सुरक्षा करती है, और गलत हाथों में हो तो हो सकता है कि आपकी खुद की गर्दन कट जाए, तो ये भी हो सकता है। तो यहीं पर हम बात कर रहे हैं इसके नुकसान और इसके लाभ को लेकर के। एक तरफ हम इसकी बात कर रहे हैं कि इसके लाभ क्या हैं और दूसरी तरफ इसके बात करेंगे इसके नुकसान या इसकी सीमाएं क्या हैं। नुकसान तो मत कहिए, बल्कि सीमाएं हम कह सकते हैं। सीमाएं क्या हैं यहीं पर, ठीक है ना। देखिए ड्रोन के कितने ज्यादा लाभ हैं ये आप लोग आराम से बता सकते हैं, इतनी क्लास करने के बाद में आराम से आप डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है ना। कितने सारे लाभ हैं, सुरक्षा देता है, उत्पादन बढ़ाता है, दक्षता बढ़ाता है, लागत कम करता है, ध्यान रखना। तो ये क्या करता है, उत्पादन वृद्धि करता है, लागत कम करता है, दक्षता में वृद्धि करता है, रोजगार का सृजन कर रहा है, ठीक है ना, किसानों की आय में वृद्धि कर रहा है, किसानों की आय में वृद्धि करता है, ठीक है ना, ध्यान रखना। यह संसाधनों का उचित दोहन कर सकता है, उचित दोहन यानी कि मिसयूज नहीं करता, संसाधनों का उचित दोहन करता है। सबसे बड़ी चीज है कि बहुत ज्यादा टेक्निकल नहीं है, आसान रख रखाव है, आसान रख रखाव है। ये सारी चीजें हैं, ये इसके फायदे हैं। लेकिन यहीं पर इसकी कुछ सीमाएं भी हैं दोस्तों, कुछ इसके नुकसान कह लीजिए या सीमाएं कह लीजिए। देखिए सबसे बड़ी चीज तुलनात्मक रूप से जैसा कि भारत के किसान हैं, यह कीमत प्रभावी नहीं है, नहीं, बल्कि थोड़ा सा महंगा है। और भारतीय किसानों की स्थिति ऐसी नहीं है कि इस तरह की चीजों को आसानी से खरीद सके, ठीक है ना। इसका मतलब है ये किसानों का अतिरिक्त खर्चा है। ये क्या है? ये अतिरिक्त खर्चा, अतिरिक्त खर्चा है तो स्वाभाविक सी बात है, आप समझ सकते हो कि इसकी जो लागत है सरकार एमएसपी में नहीं जोड़ेगी, क्योंकि ये अतिरिक्त खर्चा है। आपकी फसल की कीमत में आप तो जोड़ना पसंद करेंगे, लेकिन सरकार नहीं जोड़ रही इसको, ठीक ना। अतिरिक्त खर्चा, इसमें इंटरनेट की समस्या भी है, इंटरनेट की समस्या भी है, ध्यान रखना। यह मौसम, मौसम प्रतिकूल होने पर काम नहीं कर सकता, होने पर सीमित कार्य हो सकते हैं। आंधी तूफान आने पर यह नहीं काम करेगा, बारिश बहुत तेज हो रही है तो यह काम नहीं करेगा। आंधी चल रही है, तूफान चल रहा है, बारिश हो रही है, झंझावात है, ऐसी कंडीशन में यह कितना काम करेगा? ये नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। और सबसे बड़ी चीज है इसके लिए सटीक ज्ञान, कौशल और वह विशेषज्ञता की जरूरत है, विशेषज्ञता की आवश्यकता है। ये सारी चीजें हैं और ये आसानी से किसानों के पास उपलब्ध नहीं है। ग्रामीण क्षेत्र में कनेक्टिविटी कम है, कीमत प्रभावी नहीं है, अतिरिक्त खर्चा है, मौसम प्रतिकूल होने पर इसकी समस्या है, इसको सटीक ज्ञान और विशेषज्ञता की आवश्यकता है। और ग्रामीण क्षेत्र में आप समझ सकते हैं कि ये सारी चीजें आसानी से उपलब्ध नहीं है। यह केवल उन्हीं किसानों तक उपलब्ध हैं जो थोड़े से धनवान हैं, थोड़े से समझदार हैं, थोड़े ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, वही इसका फायदा उठा पाएंगे। आम छोटा किसान इसका फायदा नहीं उठा पाएगा। यह भारत की समस्या है, क्योंकि भारत के अधिकांश किसान छोटे-छोटे लघु किसान हैं, सीमांत किसान हैं। वो इसका फायदा कहां से उठा पाएंगे? दो बीघा तीन बीघा तो खेत है, वो क्या करेंगे इस टेक्नोलॉजी का, कैसे उपयोग करेंगे? और हमारे यहाँ लगभग पिचासी परसेंट जो किसान हैं लघु एवं सीमांत किसान हैं, तो इसकी सीमित उपयोगिता है। यह तभी हो सकता है जब कोई किराए पर इसको इस्तेमाल करे, खरीद करके तो संभव नहीं है। और किराया कितना होगा तो मैंने बता दिया, एक्स्ट्रा खर्चा है। अब ये कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं दोस्तों जो हमारी किताब में भी, योजना में भी नहीं लिखे होते या kurukshetra magazine में भी नहीं लिखे होते। क्यों? क्योंकि ये जो सारे पॉइंट हैं, ध्यान रखना, ये सारे आर्टिकल्स हैं, बड़े-बड़े सरकारी विभाग के अधिकारी या बड़े-बड़े जो डायरेक्टर जनरल, निदेशक जो लोग होते हैं वही इसको लिखते हैं। तो वो इनकी सीमाएं, जो वास्तविक समस्याएं, वास्तविक सीमाएं ज़्यादा नहीं लिख पाते हैं। क्यों नहीं लिख पाते हैं? क्योंकि सरकारी मैगजीन है। आपको दोनों पक्षों को खुल के देखना है।
कुल मिलाकर के, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए अब यहां पर देखते हैं इसका संभावित प्रश्न क्या बन सकता है। ये देखिएगा, ड्रोन स्टार्टअप के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। ड्रोन के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने ड्रोन के आयात को मंजूरी दी है, ठीक है ना। नंबर टू, ड्रोन क्षेत्र में नवाचार, अनुसंधान, विकास और रोजगार सृजन के लिए ड्रोन शक्ति योजना शुरू की गई है। नंबर तीन, ड्रोन उद्योग को विनियमित करने के लिए ड्रोन नियम 2022 लागू किए गए हैं। निम्न में से कितने कथन सही हैं? केवल एक, केवल दो, सभी तीन, उपरोक्त में से कोई नहीं। बताइए। अब इसका आंसर आराम से आप स्लाइड देखिए, समझिए, सुनिए और आंसर चेक करिए, आराम से मिल जाएगा। पिछली क्लास का आंसर आज आपको मिल गया होगा, ठीक है ना। इस क्लास का अगले दिन मिलेगा। मैं चाहता हूं कि आप लोग थोड़ा सा रिसर्च करें, तुरंत स्पून फीडिंग की तरह तुरंत आंसर मत ढूंढिए। आंसर तो मैं दे दूंगा आपके कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना। चलिए तब तक के लिए आपसे अलविदा लेते हैं। Thank you very much. और ये आपका मुख्य परीक्षा का प्रश्न भी आप चलते चलते देख लीजिएगा। कृषि के विकास में ड्रोन तकनीक किस प्रकार अपनी भूमिका निभा सकती है, इसके संभावित लाभ और चुनौतियों की चर्चा कीजिए। साथ ही साथ इसके विकास के लिए सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों को भी स्पष्ट कीजिए। मैं समझता हूं कि जो मैंने क्लास ली है उसके अनुसार इस पूरे प्रश्न का आंसर आप टू द पॉइंट लिख सकते हैं। एवरीबॉडी ओके, चलिए थैंक यू। और बाकी किसी को कांटेक्ट करना हो तो मुझे यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं आप लोग।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.